वोटल दा ग्रेंड पैलेस बनाएं अपने एक फूप सूरत पायादगार पलो को और भी खास दा ग्रेंड पैलेस के परिणे बंदन के साथ चाहिं बाठीका के पास वोपाल रोड दा कर कभी तालाव में मस्ती करते तो कभी नदी में नहाते या वाजार में घूमते हाथियों को तो आपने खूप देखा होगा लेकिन विशाल कायक कहे जाने वाले हाती को हेंड पम से पानी पीते आपने शायद ही देखा होगा जी हाँ अपनी प्यास बुझाने के लिए हाती हेंड पम से पानी पीते नजर आया है यह नजारा सागर जिले के रहली में देखा गया दरसल हाती लेकर गाउं-गाउं में घूं कर अपना दाना पानी चलाने वाले बाबा सागर जिले की रहली में पहुँचे थे जो दान दक्षिना लेकर हाती के दर्शन करवा रहे थे बाजार में कोई इने फल खिला रहा था तो कोई आशिरवादले ने हाती के पास तक जा रहा था क्योंकि हाती को भगमान गनेश की प्रतीक के रूप में माना जाता है यह बाबा रहली से बजरिया होते हुए जब चांगपूर्ति राहे की तरफ जा रहे थे तभी महावत को हाती के प्यासा होने का एहसास हुआ तभी राव मार्केट में लगे हैंट पंप के पास हाती को ले गए जहां पर बाबा ने हैंट पंप चलाया और हाती उससे पानी पीते हुए नजर आया वीडियो में देख सकते हैं कि कैसे हाती हेट पम से अपनी सूड में पहले पानी भरता है फिर अपने मुह में सूड को रख कर पानी को पी लेता है करीब 20 मिनिट तक हाती ऐसे ही पानी पीता रहा इस तरह से हाती ने अपनी प्यास बुजाई और फिर महावत वहां से अपने गंताव्य की ओर बढ़ गए करीब 20 मिनिट रहां से टाँटी की ओर बढ़ गए झाल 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 होटल दा ग्राइंड पैलेस बनाएं अपने खुब सूरत पायादगार पलों को और भी खास दा ग्राइंड पैलेस के परिणे बंदन के साथ शौदिस हमारों वा पाइटियों को खास बनाने के लिए मनमोहक साथ सज्जा के साथ स्वादिस्ट खाने का जायका लीचे हमारे प्योर वेज के ट्रिंग के साथ शौल पार्किंग एरिया सीसी टीवी से सुरक्षित कैमपस हमारा पता है होटल दा ग्राइंड पैलेस साइबाटिका के पास वोपाल रोड सागर मद्रदेश